सोलन के समीप धर्जा में एक चलती कार में अचानक आग लग गई आग लगने से कार पूरी तरह से जल गई गनीमत रही की कार में सवार सभी लोग सुरक्षित हैं अलांकि आग के सही कारणों का अभी तक पता नहीं चल सका है बताया जा रहा है कि कार में शौट सर्केट के चलते आग लग गई जैसे ही कार में आग लगी सबी लोग कार से बाहर निकल गए देखते ही देखते आग ने भ्यंकर रूप ले लिया और चंद समय में ही कार पूरी तरह जल गई जानकारी के अनुसार शहर के समीपवर्ती गाउं मशीवर का एक परिवार सोलन से राशन लेकर परिवार सहित गाउं जा रहा था इस दोरान धरजा के पास कार में अचानक आग लग गई इससे कार में रखा सारा सामान भी जलकर राख हो गया जिस समय यह घटना हुई उस समय गाड़ी में दो बच्चे एक महिला इवं दो व्यक्ति सवार थे घटना के बाद पूरा परिवार सहमा हुआ है दिवे हिमाचल वेब टीवी के लिए सोलन से सुरेंद्र मम्ता की रिपोर्ट